नमस्कार, nishamadhulika.com में आपका स्वागत है। आज हम अरबी मेथी की सब्जी बनाएंगे। ये सब्जी एकदम खास स्वाद में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। अरबी मेथी की सब्जी को गडेरी मेथी भी कहा जाता है और ये पहाड़ी इलाकों में बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। तो आइए अरबी मेथी की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। अरबी मेथी की सब्जी बनाने के लिए हम अरबी ले लेंगे। ये 300 ग्राम हमने अरबी ली है और अरबी को हमने उबाल करके ले लिया है। तो हम इन्हें छील कर और काट कर तैयार करेंगे। ये हमने मेथी ली है, 250 ग्राम मेथी थी जिसकी हमने डंडियाँ हटा दी हैं और पत्तियाँ निकाल ली। मेथी को अच्छे तरीके से दो बार पानी में धो करके निकाला और छलनी में रख करके ले लिया है ताकि एक्स्ट्रा पानी हट जाए। तो इसे भी हम बारीक काट लेंगे। तो ये मेथी हमने पहले से काट करके रखी हुई है, वो ले लेते हैं। ये मेथी हमने कटी हुई ले ली और अरबी को हम छील करके काट लेंगे। तो ये हम छील लेते हैं अरबी को। उबाली हुई अरबी है, बड़ी आसानी से छिल जाती हैं। चाकू की सहायता से हम इन्हें छील लेंगे। और अरबी को हम एक अरबी के 4 टुकड़े कर लें, यानी कि 1 इंच के साइज़ में टुकड़ों को काट कर तैयार कर लेंगे। और जो हम अरबी मेथी की सब्ज़ी बना रहे हैं, इसमें हम अरबी की जगह पर गट्टे भी ले सकते हैं। गट्टे अरबी से थोड़े मोटे मोटे होते हैं, गोल होते हैं एकदम से, तो वो भी लिए जा सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से जैसे हमने अरबी उबाल करके ले ली है, गट्टे भी उबाल करके ले लेंगे और उन्हें भी हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो ये हम सारी अरबी काट करके तैयार कर लेते हैं। ये अरबी हमने काट करके तैयार कर ली है और अब हम सब्जी बनाएंगे। हमें ये टमाटर भी बारीक काटने हैं, तो ये भी काट लेते हैं। अरबी को प्याले में रख देते हैं और हमने ये 3 छोटे टमाटर ले लिए हैं और ये ग्राम्स में करीब 150 ग्राम टमाटर हैं। इन्हें भी हम बिल्कुल बारीक काट लेंगे। तो ये हम सारे टमाटर काट करके तैयार कर लेते हैं। ये हमने टमाटर भी काट करके तैयार कर लिए। इधर हम गैस ऑन कर देते हैं और पैन को गरम करते हैं। पैन गरम हो गया है, पैन में हम तेल डालेंगे। तो ये हमने 2 टेबल स्पून सरसों का तेल डाल दिया। सरसों के तेल की जगह हम कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, लेकिन अरबी की सब्जी में सरसों का तेल बहुत अच्छा लगता है।
तो तेल को गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो गया है, गैस हमने बिल्कुल धीमी कर ली है ताकि हमारे मसाले अब जल्दी से चले ना। तो अब हम तेल में आधा छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे और 1 पिंच हींग डालेंगे। 2 हरी मिर्च बारीक कटे हुए हैं, ये भी डाल देंगे। ये बीज हटा करके हमने काटे हैं। और 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और 1 छोटी चम्मच धनिया डाल देंगे। मसाले को थोड़ा सा भूनेंगे। आग हमने बिल्कुल धीमी कर ली है ताकि हमारे मसाले जल्दी से जले ना। और अब हम डालेंगे ये अरबी। नमक भी डाल देते हैं और लाल मिर्च पाउडर भी डाल देते हैं। गैस हम अब तेज़ कर लेते हैं और सारे मसालों को अच्छे तरीके से अरबी में मिलने तक मिक्स करेंगे। ये हमारे सारे मसाले की कोटिंग अरबी के टुकड़ों पर आ गई है। अब हम ये टमाटर डालेंगे और मिक्स करेंगे। थोड़ी बस 1 मिनट इस तरीके से मिक्स करते हुए चलाना है। और अब हम डालेंगे मेथी और अच्छे तरीके से मिलने तक मिक्स करेंगे। अब सब्जी को ढक करके 3-4 मिनट धीमी गैस पर पकने देंगे। इसके बाद चेक करेंगे। 4 मिनट हो गए हैं, सब्जी को चेक कर लेते हैं। हमने 2 मिनट में पहले भी सब्जी को एक बार चला दिया था। हमारी सब्जी पक कर के तैयार हो गई है। बहुत अच्छी महक आ रही है सब्जी से मेथी की। बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है। इसे प्याले में निकाल लेते हैं। अरबी मेथी की सब्जी बनकर के तैयार है। बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है। और सब्जी के चारों ओर थोड़ा सा हरा धनिया डाल करके हम सब्जी की गार्निश कर देते हैं। अरबी मेथी की सब्जी को चपाती, पराठे या पूरी किसी के भी साथ में सर्व कर सकते हैं। और इतनी सब्जी साइड डिश के रूप में परिवार के 4-5 सदस्यों को परोसी जा सकती है। तो आप ये सब्जी बनाइए, खाइए और अपने अनुभव nishamadhulika.com पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।